से एग्जामिनेशन पैटर्न जो CA Foundation का रहने वाला है, पेपर के अंदर में थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है। अभी तक पेपर डिफिकल्ट देखने को नहीं मिला, लास्ट दो अटेम्प्ट से मैं आपको बता रहा हूं। आपको यहां पे तीन घंटा मिलता है पेपर करने के। जितने भी सीए के बच्चे हैं उनका जो रिजल्ट खराब कर रहा है ना, वो लॉ कर रहा है। दो घंटे हैं सिर्फ और आपको कोई रीडिंग टाइम नहीं मिल रहा है। यहां दोनों पेपर में ना स्टेप मार्किंग है। हेलो सी एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आयो मस्त हैं, शानदार हैं और जबरदस्त हैं। तो मैं बात करने वाला हूं मेरे बच्चों से एग्जामिनेशन पैटर्न जो CA Foundation का रहने वाला है उसके बारे में। अकाउंट्स, लॉ, इको और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड चार पेपर हैं। जब से ये न्यू पैटर्न आया है ना, न्यू पैटर्न आने के बाद से आपका पेपर के अंदर में थोड़ा सा डिफिकल्टी लेवल बढ़ा है। पेपर को क्रैक करने का तरीका थोड़ा सा चेंज हुआ है, क्योंकि इको में बीसीके हट गया तो इको का लेवल भी अप हो गया है, और लॉ में बीसीआर हटाने की वजह से तो मचा ही दिया है। अकाउंट्स में भी काफी सिलेबस ऐड हुआ है। पहले हम समझते हैं कि पेपर कितने कितने क्वेश्चंस कितने कितने सब्जेक्ट में आते हैं, कितने कितने मार्क्स के आते हैं और उनमें क्या चेंजेस हुए हैं और हमें किन चीजों पर फोकस करना है। एग्जामिनेशन पैटर्न जो आया है उसके साथ साथ एग्जामिनर जो है उसका भी थॉट प्रोसेस बदला है, उस पर भी बात करेंगे, ठीक है ना। अकाउंट्स से सबसे पहले बात करते हैं, ठीक है ना भाई। अकाउंट्स सही बताऊं ना, इतना ज्यादा अभी तक पेपर डिफिकल्ट देखने को नहीं मिला। लास्ट दो अटेम्प्ट से मैं आपको बता रहा हूं, जब से हमारा न्यू पैटर्न आया है, पेपर का डिफिकल्टी लेवल ओके है। क्या है? ओके है भाई, ठीक है ना। और यहां पे 100 मार्क्स का पेपर आता है, हर क्वेश्चन 20 मार्क्स का है। फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी रहता है जो कि आपका आता है 20 मार्क्स का। उसमें पार्ट्स होते हैं, हर एक क्वेश्चन में पार्ट्स है। लाइक पहला एक क्वेश्चन आया, उसमें एक क्वेश्चन आ गया पांच नंबर का, फिर आ गया मान लो 10 नंबर का, फिर आ गया 5 नंबर का, या फिर पहला क्वेश्चन 8 नंबर का, फिर 4 नंबर का अगला, और फिर आपके मान लीजिए 4-4 नंबर के दो क्वेश्चन और आ गए, है ना। तो अलग अलग टाइप से एक एक क्वेश्चन 20-20 मार्क्स का होगा जिसमें पार्ट्स होंगे, ठीक है। फर्स्ट क्वेश्चन कंपलसरी होगा करना, और बाकी 5 और क्वेश्चन होंगे जिनमें से आपको कोई भी 4 क्वेश्चन करने होंगे। ये सेम काम आपका लॉ में भी रहता है। लॉ में भी 100 मार्क्स के आपको पेपर आएगा, 100 मार्क्स का पेपर आएगा, एक क्वेश्चन पहला कंपलसरी रहेगा, 5 क्वेश्चन उसके बाद में आपको मिलेंगे जिसमें से आपको 4 क्वेश्चन करने होंगे। यहां भी सेम तरीके से है, 20-20 मार्क्स का क्वेश्चन है, बट किसी किसी क्वेश्चन में आपको पार्ट्स भी देखने को मिल रहे होंगे। अब आपको यहां पे 3 घंटा मिलता है पेपर करने के लिए। हर पेपर को 3 घंटा नहीं मिलेगा, सिर्फ जो आपके सब्जेक्टिव पेपर है ना, जिसमें आपको पूरा पूरा लिखना है आंसर, उसमें 3 घंटा मिलेगा। उसके अलावा आपको रीडिंग टाइम मिलेगा एक्स्ट्रा, है ना। क्या मिलेगा? रीडिंग टाइम। उससे पहले मतलब पेपर मिलेगा तो आपको ऐसा नहीं कि 3 घंटा शुरू हो गया, नहीं भाई, पहले आपको रीडिंग टाइम देगा। आपको यहां भी रीडिंग टाइम देगा, तुम पहले देख लो तुमको कौन से जो है 5 क्वेश्चन करने हैं आउट ऑफ this 6 question, है ना। एक ये तो करना ही करना है, उसके अलावा जो 5 में से 4 क्वेश्चन कौन से करना है वो आपको पहले रीडिंग टाइम देगा। तुम आराम से बैठ कर तसल्ली से पेपर देखो, तुमको कौन सा आता है कौन सा नहीं आता, उसको एकदम छांट लो और फिर तुम अपना पेपर कौन सा क्वेश्चन कब करना है उसको देखो, ठीक है ना। ओके, सेकेंड इंपॉर्टेंट पॉइंट, अब आता है यहाँ दोनों पेपर में ना स्टेप मार्किंग है, ठीक है। मतलब आपको अगर पूरा आंसर नहीं आता, आपको कोई क्वेश्चन मान लीजिए सब्जेक्टिव का यही फायदा है, मान लो कुछ क्वेश्चन का आपको पता है सेवेंटी एट्टी परसेंट तक तो मैं सॉल्व कर दूंगा, तो उसमें एग्जामिनर नंबर काटेगा, बट हो सकता है मान लो पांच नंबर का क्वेश्चन हुआ, बीस नंबर का पूरा क्वेश्चन है, उसमें से एक पार्ट है हमारा पांच नंबर का, उस पांच नंबर में से स्टेप मार्किंग की वजह से हो सकता है आपको दो नंबर तीन नंबर भी मिल जाए। तो ये एक अच्छा फायदा है अकाउंट्स के अंदर में और इवन लॉ में भी। अच्छा, लॉ में एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम बच्चों को फेस करने वाली ये देखने को मिला है कि जो मेरा रिजल्ट पुअर आ रहा है ना पिछले दो बार से, वो इसकी वजह से आ रहा है, है ना, लॉ सब्जेक्ट की। मैं as a CA foundation aspirant की वजह तरफ से बता रहा हूँ कि जितने भी सीए के बच्चे हैं उनका जो रिजल्ट खराब कर रहा है ना वो लॉ कर रहा है, है ना, तो वो लॉ ही कर रहा है, सबको पता है भाई। कुछ बच्चों का क्वांट कर रहा होगा, कुछ बच्चों का इको और कुछ बच्चों का अकाउंट्स। मैं बोलूंगा जो पेपर में डूबा हो रहा है ना, सिक्सटी परसेंट बच्चा इसमें डूब रहा है, यहां पे भी अच्छा है बच्चा, मान लो तीस परसेंट या पच्चीस परसेंट यहां पे मान लेते हैं, ठीक है, और दस परसेंट ये है और पांच परसेंट ये जो लॉ में फेल हुए हैं वो सबसे ज्यादा है in comparison to other subject. यही रेशियो चल रहा है, ओके। उसका रीजन पता है क्या है? लॉ एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको लॉ की लैंग्वेज में लिखना पड़ेगा, है ना, वहां पे आपको राइटिंग प्रैक्टिस की जरूरत है। टीचर ने समझा दिया, तुमने समझ लिया, उसके बाद में तुमको न्यूमोनिक्स यूज करके उसको याद करना है, तुमको उसके सेल्फ प्रैक्टिस करनी है। गुरी सर राइटिंग प्रैक्टिस कराते हैं एग्जाम से पहले, तुम्हारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, यूट्यूब में सभी बच्चों के लिए अवेलेबल है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है राइटिंग प्रैक्टिस। अगर आप क्वेश्चन को कैसे लिखना है, कहाँ पे आपको हाईलाइट करना है, किस चीज को आपको यह है सेक्शन नंबर डालना है, वो सब कुछ पता होना चाहिए, ठीक है ना। तो उसका बहुत ध्यान रखना है लॉ के पेपर में, तभी आपको यस ये पेपर जो है आपकी नैया पार कराएगा, वरना यहाँ दिक्कत हो जाएगी। थर्ड आता है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। जो बच्चे नॉन मैथ्स के हैं ना वो थोड़ा स्ट्रगल करते हैं इस पेपर में, बट इस पेपर की खास बात क्या है, ये पेपर ऑब्जेक्टिव है, मतलब आपके पास में सौ क्वेश्चन आएंगे, आपको सही करने में प्लस वन मिलेगा, गलत करने पर माइनस पॉइंट टू फाइव मिलेगा और आपका नहीं अटेम्प्ट करने पर जीरो मिलेगा। सौ क्वेश्चन को करने के लिए बट सिर्फ दो घंटे मिलते हैं। तो मतलब क्या है कि आपके पास में दो घंटे हैं सिर्फ और आपको कोई रीडिंग टाइम नहीं मिल रहा है, तो आपको सौ क्वेश्चन दो घंटे में करने हैं। एवरेज एक से दो मिनट होगा, कोई कोई क्वेश्चन तीस सेकंड में होता है तो कोई कोई क्वेश्चन दो मिनट का भी होता है, तो आपको वो थोड़ा प्लान आउट करना पड़ेगा। अगर आपने ये सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पर ध्यान दिया कि मुझे हर क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है, तो ये पेपर बहुत दिक्कत दे देगा। पहले आपको वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है जो आपको लग रहा है कि फटाक से हो जाएंगे और जल्दी से मैं कर सकता हूँ, फिर वो आपको अटेम्प्ट करना है जिसमें आपको आता तो था बट लग रहा है कि यार ये टाइम खा जाएगा, तो आपको करना है। फिर आपको उन क्वेश्चन को करना है जो आपको लग रहा है कि शायद मैं कर पाऊंगा, शायद मैं नहीं कर पाऊंगा, तो आपको प्लानिंग करनी होती है। और ये प्लानिंग एग्जाम वाले दिन में स्टार्ट नहीं होएगी, आपको पहले टेस्ट देने पड़ेंगे, थोड़े टेस्ट दो, मॉक टेस्ट दो, उसके बाद जाके पेपर के लिए रेडी करना। ये डायरेक्टली जो बच्चा पेपर में बैठा है विदाउट टेस्ट दिए दिक्कत हो गई है। सबसे पहले इस पेपर को क्रैक करने के लिए एक ढंग का प्लान बनाओ, आपको आ, सारे के सारे फॉर्मूला, सारी प्रॉपर्टीज याद करो, कैलकुलेटर ट्रिक्स, शॉर्टकट ट्रिक्स, हर टीचर जिससे भी पढ़ते होगे वो आपको समझा रहा है, वो पढ़ा रहा है, उससे समझो। और उसके बाद में ना, उसके बाद में दबा के टेस्ट दो। जितने टेस्ट दोगे उतनी ज्यादा आपकी स्पीड बढ़ेगी, एक्यूरेसी बढ़ेगी। अगर ये दोनों चीजें ठीक होंगी तभी आप इस पेपर में फोड़ पाएंगे। अच्छा, अब इको की बात करते हैं। पहले वाली जो इको और बीसी क्या आती थी बहुत आसान लगती थी, बच्चों को लगता था मजा ही आ गया। बट इस बार ना थोड़ा सा ये दिक्कत है, इसकी वजह से क्या हुआ है, पास तो तुम इसमें हो जाते हो, बट प्रॉब्लम क्या आती है, एग्रीगेट नहीं बन पा रहा है बच्चों का। पहले इको के मतलब बच्चा यहाँ चालीस लाया, यहाँ पैंतालीस लाया, यहाँ पचास लाया, ठीक है, और इको में वो अस्सी नब्बे ला के एग्रीगेट बना लेता था। अब एग्रीगेट बनाना भी दिक्कत हो गया है। तो इको को अच्छे से पढ़ना, एग्रीगेट अभी भी यही बनाएगी, बट थोड़ा मेहनत ज्यादा देनी पड़ेगी, इसको हल्के में मत ले लेना। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसका ध्यान रखिएगा। और अगर आपने ध्यान रखा तो मैं बता रहा हूं आप फोड़ कराओगे एग्जाम को।